हेलो दोस्तों, Yatharth Hindi education classes पर आप सभी का स्वागत है। और हिंदी साहित्य के बारे में, हिंदी साहित्य की लेखन पद्धतियों के बारे में हम पढ़ रहे थे। इससे पहले जो हम स्टार्टिंग से हमने इसमें लेखन पद्धतियाँ पढ़ी थी, जिसमें वर्णानुक्रम पद्धति पढ़ी, वैज्ञानिक पद्धति, विधेयवादी पद्धति, ये पद्धतियाँ पढ़ चुके हैं। तो देखते हैं आगे, यहाँ पर इससे पहले पढ़ा था कि रामचंद्र शुक्ल जी का कथन, उन्होंने इतिहास लेखन में किस परंपरा का अनुसरण किया है, ये हमने पढ़ा, जिसमें शुक्ल जी का एक कथन पढ़ने में आया था कि प्रत्येक देश का साहित्य वहाँ की जनता की चित्तवृत्तियों का संचित प्रतिबिंब होता है। आदि से अंत तक इन्हीं चित्तवृत्तियों की परंपरा को परखते हुए साहित्य परंपरा के साथ उसका सामंजस्य बैठाना ही साहित्य कहलाता है। यह शुक्ल जी का कथन था इतिहास लेखन की परंपरा के संबंध में। ठीक है, उसके बाद आते हैं रामस्वरूप चतुर्वेदी। कवि का काम यदि दुनिया में, रामस्वरूप चतुर्वेदी जी का कथन है कि कवि का काम यदि दुनिया में ईश्वर के कामों को न्यायोचित ठहराना है तो साहित्य के इतिहासकार का काम है कवि के कामों को साहित्य इतिहास की विकास प्रक्रिया में न्यायोचित दिखा सकना। रामस्वरूप चतुर्वेदी जी का यह कथन है। कभी कभी कथन भी पूछ लिए जाते हैं और हिंदी में नेट जेआरएफ की परीक्षा में तो कथन पूछे ही जाते हैं कि किसका कथन है। तो ठीक है, ये कथन है रामस्वरूप चतुर्वेदी जी का। अगला देखते हैं साहित्य इतिहास साहित्य इतिहास दर्शन। तो साहित्य इतिहास दर्शन क्या है? जिस प्रकार साहित्य की परंपरा का अध्ययन साहित्य इतिहास लेखन के माध्यम से किया जाता है, उसी प्रकार साहित्य इतिहास लेखन व उसकी परंपरा का अध्ययन साहित्य इतिहास दर्शन करता है। साहित्य इतिहास दर्शन के से अभिप्राय साहित्य के इतिहास लेखन में प्रयुक्त दृष्टिकोणों। तो साहित्य इतिहास दर्शन क्या है कि जो इतिहास लेखन में, किसके साहित्य के इतिहास लेखन में जो जो दृष्टिकोण, विचार, इनका अध्ययन करने वाले विषय से है। हिंदी में नलिन विलोचन शर्मा ने इस तरह का उल्लेख ग्रंथ, उल्लेख्य ग्रंथ लिखा है। तो हिन नलिन विलोचन शर्मा ने जो इतिहास ग्रंथ लिखा है उन्होंने उसका नाम दिया था हिंदी साहित्य का इतिहास दर्शन, जो कि हिंदी साहित्य का इतिहास ग्रंथ है। और नलिन विलोचन शर्मा जी ने इसका नाम दिया था हिंदी साहित्य साहित्य इतिहास का दर्शन। मैनेजर पांडे का इतिहास एवं साहित्य दृष्टि इसी प्रकार का ग्रंथ है। तो इनका मैनेजर पांडे का जो इतिहास संबंधित ग्रंथ है उसका नाम है इतिहास एवं साहित्य दृष्टि। तो यह भी इसी प्रकार का ग्रंथ है, एक दर्शन के आधार पर लिखा गया ग्रंथ है। यह भी हिंदी साहित्य का जो इतिहास लिखा है मैनेजर पांडे ने, उसका नाम है इतिहास एवं साहित्य दृष्टि।
आगे देखते हैं कि साहित्य इतिहास दर्शन का संबंध इतिहास दर्शन से है। साहित्य इतिहास दर्शन का संबंध किससे है? इतिहास की, इतिहास दर्शन से है और इतिहास दर्शन के जनक को लेकर मतभेद है। अब इतिहास दर्शन के जो लेखक हैं, इसके जनक हैं, इस पर काफ़ी मतभेद है। कालिंगवुड के अनुसार, कालिंगवुड मानते हैं कि वाल्तेयर सामान्यतः इन्हें ही माना जाता है कालिंगवुड के अनुसार भी, और अधिकतर लोगों की मान्यता मतलब विद्वानों की मानते हैं, मान्यता क्या है, वाल्तेयर ही है, जो कि इतिहास दर्शन के जनक माने जाते हैं। फिर हैं प्रोफेसर वाल्स के अनुसार, और प्रोफेसर वॉल्स जो हैं ये विको यानी कि जो इटली के, ये इटली के दार्शनिक थे, उनको मानते हैं। वाल्तेयर के अनुसार इतिहास दर्शन इतिहास के चिंतन की विधि है। तो वाल्तेयर क्या मानते हैं कि इतिहास दर्शन है इतिहास के चिंतन की विधि की हम इतिहास के बारे में किस तरीके से चिंतन करते हैं, किस प्रकार मनन किया जाता है, और इसमें इतिहासकार ऐतिहासिक घटनाओं को दोहराने की बजाय उनके विषय में चिंतन करते हैं। तो ऐतिहासिक घटनाओं को दोहराने के बजाय उनके बारे में, उनके विषय में चिंतन करते हैं कि वे घटनाएँ किस प्रकार घटी थी या क्यों हुई थी। आगे है कलिंगवुड के अनुसार। तो कलिंगवुड का मानना है कि इतिहास का दर्शन इतिहास और इतिहासकार के विचारों का पारस्परिक तालमेल है। कालिंगवुड मानते हैं कि जो इतिहास दर्शन है यह इतिहास और इतिहासकार के विचारों का पारस्परिक तालमेल है, जिसे वे मानते हैं। इतिहास दर्शन के संबंध में हीगेल के विचार परिवर्तनकारी माने जाते हैं। तो इतिहास दर्शन के संबंध में जो हीगेल अन्य विचारक हैं, इनके विचार परिवर्तनकारी माने जाते हैं। प्रोफेसर वॉल्स परिकल्पनात्मक दर्शन के संस्थापक हैं और हीगेल के अनुसार इतिहास घटनाओं का संकलन भर नहीं है, बल्कि घटनाओं के भीतर छिपी कार्य कारण प्रक्रिया की खोज है, हीगेल के अनुसार। हीगेल का इतिहास दर्शन द्वंद्वात्मक आदर्शवाद कहलाता है। तो हीगेल का जो इतिहास दर्शन है वह क्या कहलाता है? द्वंद्वात्मक आदर्शवाद। हीगेल का इतिहास दर्शन कहलाता है द्वंद्वात्मक आदर्शवाद। आगे देखिए, आगे बढ़ते हैं कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल कृत हिंदी साहित्य का इतिहास, शुक्ल जी ने जो हिंदी साहित्य का इतिहास बताया था उसमें वक्तव्य और काल विभाजन, एक तो आता है वक्तव्य और दूसरा दूसरा उनका काल विभाजन है। तो शुक्ल ने अपने पहले लिखे एक साहित्य इतिहास ग्रंथों को कविवृत्त संग्रह कहा है। जो कवि से पहले, मतलब शुक्ल जी से पहले जो इतिहास ग्रंथ लिखे गए थे, इन्होंने इसे कविवृत्त संग्रह कहा है। जैसे देखिए, शुक्ल जी ने शिव सिंह सरोज के द्वारा जो लिखा गया था उसे क्या कहा है? कविवृत्त संग्रह। शुक्ल जी ने शिव सिंह सरोज द्वारा जो लिखा गया था शिव सिंह सरोज जो लिखा गया था शिव सिंह सेंगर के द्वारा, उसे कहा है कविवृत्त संग्रह। Modern vernacular literature of northern Hindustan, इसे कहा है बड़ा कविवृत्त संग्रह। शिव सिंह सरोज को कहा है कविवृत्त संग्रह। Modern vernacular literature of northern Hindustan को कहा है बड़ा कविवृत्त संग्रह। इनमें थोड़ा सा अंतर है, इसमें बड़ा नहीं है, इसमें बड़ा लगा हुआ है। और मिश्र बंधु विनोद, जो मिश्र बंधु के द्वारा लिखी गई रचना है मिश्र बंधु विनोद विनोद, इसे इन्होंने क्या कहा है? बड़ा भारी प्रकार, या एक तो बड़ा भारी कहा है, दूसरा कहा है प्रकांड कवि वृत्त संग्रह। तो तीन श्रेणियां रखी हैं इन्होंने। देखिए, शिव सिंह सरोज जो कि शिव सिंह सेंगर की रचना है, इतिहास ग्रंथ है, उसे कहा है कवि वृत्त संग्रह, कवि वृत्त संग्रह, केवल कवि वृत्त। उसके बाद जो modern vernacular literature of northern Hindustan है, इसे कहा है बड़ा कवि वृत्त संग्रह। और लास्ट में आता है मिश्र बंधु विनोद, इसे कहा है एक तो बड़ा भारी या फिर प्रकांड कवि वृत्त संग्रह। ठीक है, मिश्र बंधु विनोद को जो कि मिश्र बंधु की रचना है उसे कहा है बड़ा भारी और प्रकांड कवि वृत्त संग्रह कहा है। नामकरण दो आधारों पर किया है। अब देखिए इनके नामकरण के आधार क्या हैं। शुक्ल जी ने जो नामकरण किया है वो किन आधारों पर किया है। एक है काल विभाग के भीतर प्राप्त होने वाली विशेष ढंग की रचनाओं की प्रचुरता और उनके स्वरूप के अनुसार। तो जो समय काल रहा उसके अंदर, मतलब जो भी समय रहा उसमें विशेष ढंग की जो रचनाएं पाई गई, ठीक है, उन रचनाओं की प्रचुरता, किस प्रकार की रचनाओं की अधिकता थी और उनका स्वरूप कैसा था, एक तो उनके आधार पर इन्होंने नाम दिया है, एक तो यह इन्होंने आधार बताया है। दूसरा क्या करा है कि ग्रंथों की प्रसिद्धि के आधार पर, क्योंकि प्रसिद्धि भी किसी काल की लोक प्रवृत्ति की प्रतिध्वनि है। दूसरा इन्होंने कि जो ग्रंथों की प्रसिद्धि रही, क्योंकि प्रसिद्धि का कारण क्या है कि मतलब कि ग्रंथ में जो प्रकार की बातें लिखी गई हैं या जो लोक प्रवृत्ति लिखी गई है, लोग उस समय की जनता की जो प्रवृत्ति रही, अगर वो प्रसिद्ध हुई तो यानी कि वहाँ पर अधिक मात्रा में वो प्रवृत्ति पाई गई थी, इसलिए उसकी प्रसिद्धि पाई गई है। तो इनके नामकरण के ये दो आधार हैं कि इन्होंने वहाँ पर जो भी प्रवृत्ति रही थी और जो विशेष ढंग की जो रचनाओं की प्रचुरता थी, उसी के आधार पर इन्होंने नामकरण किया था। तो किसी काल विस्तार को लेकर यों ही पूर्व और उत्तर नाम देकर दो हिस्से कर डालना ऐतिहासिक विभाग नहीं कहला सकता है। तो क्या किसी काल विस्तार को लेकर केवल पूर्व और उत्तर नाम देकर इन्होंने उसका, इनका कहना है कि उसका विभाग नहीं किया जा सकता है। दूसरा है किसी काल के कवियों की साहित्यिक विशेषताओं के संबंध में मैंने जो संक्षिप्त विचार प्रकट किए हैं, यह शुक्ल जी का कथन है कि जो संक्षिप्त विचार प्रकट किए हैं वे दिग्दर्शन मात्र के लिए हैं। इतिहास की पुस्तक में किसी कवि की पूरी क्या अधूरी आलोचना भी नहीं हो सकती।
तो ये इनका शुक्ल जी का कथन है और इन्होंने इनके नामकरण का आधार आपने देख लिया है कि यहाँ पर किस आधार पर इन्होंने नामकरण किया है। तो आगे हम अगली क्लास में पढ़ेंगे कि कौन-कौन से शुक्ल जी की कौन-कौन से मतलब कि इसमें पूरा उनका वर्णन मिलता है कि शुक्ल जी ने कौन-कौन से ग्रंथों को आधार बनाया था, जो विशेष उन्होंने प्रवृत्ति के आधार पर जो नाम दिए थे, अलग-अलग नाम दिए थे, वीर गाथा काल, रीति काल, तो किस आधार पर दिए थे, इसके बारे में विस्तार से हम इसके बारे में पढ़ेंगे। आज की क्लास यहीं पर एंड होती है, मिलते हैं अगली वीडियो में इसके आगे का टॉपिक लेकर। धन्यवाद।